चाप्र थर्ड, रिजर्व बेंक ऑफ इंडिया, थोड़ा सब इसकी हिष्टरी देखते हैं, एक दो पॉइंट में, फोस्ट अप्रेल 1935 को इस्टाब्लिश हुआ था, और आर्बिया और इसका एक्ट पास हुआ था 1934 में, आर्बिया का नैशनलाइजेशन हुआ था, 1 जैनुरी 1949 में, और आर्बिया नैशनलाइजेशन एक्ट जो पास हुआ था, 1948 में हुआ था, नेक्स्ट भी हाव गवर्नर्ज ऑफ आर्बिया ब्रिटिश गवर्नर, जब आर्बिया इस्टाब्लिश हुआ 1935 में, एक पास हुआ था, 1934 में, ठीक है उस ताइम, कौन थे ब्रिटिश गवर्नर थे, मिस्टर ऑस्बॉन स्मिथ, 1935-1943, आफ्टर था, फोर्स इंडियन गवर्नर बने थे, हमारे आर्बिया इके, मिस्टर सीधी देश्मोग, 1943-1949, next, now we have a history of above 5-6 years, before 5-6 years, governor of RBI, 2013-2016 में, Mr. Raghuram Rajan, governor of RBI, 2016-2018, Mr. Urjit Patel, who took over from governor in 2018, that is Mr. Shakti Kanta Das, Next, we have a definition of Reserve Bank of India, Central Bank means a banking system under which any bank has a complete monopoly of note issue, note क्या हमारा जो पैसा है, वो कौन issue करता है, हमारी का अर्टरी में, RBI, ऐसा न्यू होता है, हम भी तो बढ़ पर मशीन लागे issue कर सकते, ऐसा possible नहीं है, जो हमारे जित्ते भी rights है, to issue a note, except, the right to issue a note, is in the hand of RBI, but, point of rupees, one is issue by the Finance Ministry of India, तो है, Finance Ministry of India की, वो issue करते है, coin, उनके बास RBI के पास नहीं है, right issue करने का पनारे points, Next, we have, I will give example, take example of Jimbabwe, एक country है, Jimbabwe, जहाँ पर कितने के लाखों के लिप note छप चुक है, वहाँ पर एक example है, कुछा कहता है, अगर हमें एक bread लेके लेके नहीं जाना है, तो हमें 3 लाख रुपर चाहिए, एक bread लेके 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 लिए, क्यों, वहाँ पर इतनी जादा, महिंगाई हो चुके इतनी जादा, लोगों के पस पैसा है, लोगों के पस purchasing power है, वह inflation है, वह country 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 है, जहाँ जापी जारी है, कितने 10 million के सबसे बड़ा नोट चप चुका है, वह लोगों लेके अपने 10 million आप सोच सकते हो, आपके पास, that is the reason, कि जो हमारी, हमारी rules and regulations कोड़े कम हैं वहाँ इन सब चीजों के लिए, लेकिन जो RPA है, वह बहुत तरीके से बहुत सोच समझ के अपने note issue करता है, आज चाहे वह 10 उपे के बड़न कितने note निकाल दे, आज चाहे वह 2000 के कितने note निकाल दे, after deponetization, जब हमारी note बंदी हुई थी, दो दिन bank बंद थे, क्यों? RPA चाहता हूँ स्पूस मशीन है, वह चाहे तो नोट चाप सकता है, लेकिन नहीं, उसको सब कुछ कंट्रोल करना था हमारे इंडिया में, एक तम से Mr. Narayan Modi, the Prime Minister of our India, took a decision to have a note बंदी, क्योंकि वहाँ ब्लांक मनी बहुत जाद होगी, तो उसमें RPA के वह राइट था, कि वह note चाप बार दे, bank में दे दे, लेकिन ऐसा नहीं किया, क्योंकि उसको सब कुछ देना था हमारी country में, current rate, bank rate, repo rate, सब कुछ देना था, इसलिए RPA ऐसा नहीं करता, RPA पूरी condition, देखके, पूरी terms and condition, देखके note चापता है, हम कहते हैं, हम note चाप ले, RPA ऐसा क्यों नहीं करता है, इसका भी solution है, I will tell you afterwards, definition should be clear, Central bank means a banking system under which any bank has a complete monopoly of note issue, जिसके मोनोपोली, मोनोपोली मतलब एक राइट, उसको एक ही, ऐसी ही, एक ही saylor और बहुत सारे बायर और, पॉर्णी को ही हिवत होता है, जो अपने जन्रली पढ़ा ही को है, कि एक हमार पास saylor और many buyers है, यह चाहे, पांछो की चीदी है, यह चाहे पांचो की चीदी है, तो पॉर्णी के पास हमारे नोटी शों लुटनेगी, only the Reserve Bank of India. Next topic we have a development of RBI. Development का हुआ अर्बाइ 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 अवार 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 जो माना पहला विश्वियोधि हुआ था. Most of the country of the world need to recognize economic sector and the central banking was in world. जब हमारा first world war हुआ था तो बहुत सारी countries को ऐसा लगा कि अब हुमारा जो economic sector है, जो हमारी अर्ट वेबसता है, जो हमारी अर्बाइ अर्बाइ सेक्टर है, economic sector, primary sector, tertiary sector, secondary sector, ये. Central banking, एक central bank होना चाहिए हर country में जो सारे छोटे-छोटे banks, like commercial bank को control करे, was evolved. ऐसी नीड हाई after the world war of first, इसके अधा पड़ेगी next point में development कैसे हुआ RBI है. Next, we have a more points in development of RBI. International Financial Conference was held, एक conference हुई थी किसमें Brussels में in 1920. ठीक है, भाप एक proposal passed हुआ था, that those country, वो जो ऐसे countries हैं, who have not set up a central bank, they should set up such bank at the earliest to established banking system. ऐसी countries, जिनके पास अपने central bank नहीं है, like हमारी इंडिया को ही ले लो, 1935 में हुआ था, ठीक है, देखो, जो countries में, क्या नहीं है central bank, they should set up such bank at the earliest to establish a banking system. ठीक है, after this proposal, central bank was set up in several countries, बहुत सारे countries में पहले हो चुगा था, लेकिन RBI was set up in 1935 as the central bank of the country. एक पास हो चुका था हमारा का, 1934 में उसकी working start हो चुकी थी, establishment हो चुका था, okay, it's a mistake, it's 1935 as the central bank of the country. next we have a features of hardware, sorry it's 1939, 1935 में established हुआ था, लेकिन जो set up हुआ था, central bank of the country वो हमारा 1939 में हुआ था, करते हैं, sorry it's a technical mistake. next we have a features of RBI, central bank play an important role as an apex institution of various banking and financial institution working in the country and regulates and control the banking and monetary system. apex institution है, plays an important role as an apex institution of banking, ये पूरे banking को समालता है, financial institution working in the country, जित्त भी हमारी financial institution है, countries के अंदर regulates and control the banking and monetary system, what is the monetary system, money से related, जित्त भी money से related है, हमारी coins है, हमारी colors, सब कुछ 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 हमारा देखता है, RBI है, हमारी apex है, apex नदा most important institution, apex नदा supreme होता है generally, next we have two more features, maintaining a stability in internal price level and foreign exchange rate, क्या होता है बेटा है, internal price level and foreign exchange rate, ये इसका मतलब क्या है, आज हमारे एक रुपे, 69.98 के वड़ावार है, अगर हमें एक डॉलर चाहिए अमेरिका का, तो हमें 69.98 मतलब 70 रुपीज पे करने पड़ेंगे, डॉलर को, अमेरिका की country को, लेकिन उनको अगर, हमें एक डॉलर देना है, ठीक है तो हम, उन्हें अगर हमारे कितने चाहिए है, currency, उनको कितने डॉलर देने पड़ेंगे, सोचना है एक बनको भी चीक है, next we have a central bank, have a monopoly over the note issue, जो में definition में भी पड़ा, कि monopoly है over the note issue, जो में central bank क्या करता है, note issue करता है, credit is created by the banking institution, और लोज भी कौन देता है, अगर हम 69.98 का एक डॉलर है, ठीक है, कितना है, एक डॉलर है, 69.78 का एक डॉलर, ठीक है, अगर हम अमेरिका में जाते हैं, तो हमें 70 रुपीज खर्च करने पड़ेंगे, एक डॉलर के लिए, लेकिन अमेरिका वाले हमारे यहां आते हैं घूमने, तो एक डॉलर में 70 रुपीज का समान मिल जाएगा, कितना फड़क है, एक डॉलर 69.8 का, अगर हम कहीं बहार भूमने जाते हैं तो, हमें देने पड़ेंगे 70 रुपीज आज की डेट में, और एक डॉलर अगर वह हमारे आते हो, अगर हमें एक डॉलर जाते हो तो, हमें 70 रुपीज तक का समान खरीज सकते हैं हमारे से, है न फरक है, that is the maintaining stability, तो RBI क्या करता है, अपनी stability maintain करता है, internal price level and foreign exchange rate में, तो हमारा organization कैसा है, RBI का, इसमें 20 total members होते हैं, central board of directors, 20 directors होते हैं, जिसमें से सबसे बढ़ा हमारा supreme body of the RBI का होता है, हमारा एक governor, चार डिप्टी governor उसके नीचे, फिर director बजे 15, 10 nominated होते हैं by central government, 4 nominated by the local boards, like eastern region Kolkata का अलग है, western region Mumbai का अलग है, southern region New Delhi का अलग है, northern region New Delhi का, southern region का मारा चैन नहीं है, 1 nominated by the local boards as a government officer, और एक जो नॉमिनेटर होते हैं, 19 हो बहें, 1, 4, 5, 15, 4, 19, और एक बजा, 20 we have, एक जो बजा वो, 1 is nominated by the local board, बहुँच ऐसा government officer, एक government officer होता है, nominated होता है, 2 chapter RBI है, हम इसमें definition पढ़ चुके है, इसके RBI की, features पढ़ चुके और RBI की, governors पढ़ चुके RBI की, RBI की history पढ़ चुके है, इसा administrator control over the credit to, credit that the bank, commercial bank grants, credit control is a system by, used by the businesses to make sure that, it gives credit only to customer, who are able to pay, and that consumer pay on time, credit क्यो होता क्या है, एक तरह का loan and advances है, अब यह क्या होता है, इसको कैसे control करता है, कान RBI, a major weapon of monetary policy, जो पैसे से related होती है, monetary policy, used to control demand and supply of money, demand and supply of money, in the economy, हमारी supply and demand ही तो है, किसकी money की, किसमे economy में, RBI administrator, over the credit that the commercial bank grants, credit कौन देता है, commercial bank देता है, as per the rules regulation of RBI, RBI administrator ने control किसको करता है, commercial bank को जो grants करता है, credit controlling, used by our businesses to make sure that, हम उनको credit दे, credit only to customer who are able to pay, जो pay कर सके, that consumer pay on time, और जो time पे पे कर सके, अगर किसने 3 महीने का loan दिया, तो after 3 months with interest, उसको pay कर देना चाहिए, इसको consumer को, हम ऐसे किसी को भी loan नहीं देते है, bank ऐसे किसी को loan नहीं देते है, उसकी पूरे information लेते है, पूरे होम लोन होते है, बहुत सारे लोन होते है, वो ऐसे लोन किसी को नहीं देते है, बहुत सारे साइन होते है, बहुत साही फॉर्मालिटी होती है, तो ऐसे customer को देते है, who are able to pay, and that consumer pay on time, जो time पे पे करते है, यह था हमारा credit control, इसके बाद देखेंगे, हम कैसे करते है, RBI इसको कैसे control करते है, next, the reserve belt is the most appropriate body to control credit creation, creation of credit, thus RBI control credit in such a manner, as to bring economics development with stability, क्या बहुत है reserve, बहुत कैसी body है, Apex body है हमारी, Fx body हमने पहले ही बढ़ा था, इसके features में, monopoly है no tissue करने की, यह no tissue करेगा हमारी इंडिया में, किसी के बाद राइट नहीं है, 10, RBI क्या control करते है, credit, ऐसे credit को control करते है, in such a manner, so as to bring economic development with stability, economic development हो लेकिन कैसे stability से, ना ज्यादा हम loans में दें, ना ज्यादा advances करें ना हम कम करें, credit control इतना करें, कि हमारे देज में ज्यादा पैसा ही नहीं हो जाए, लोग loan ले रहे हैं, और ज्यादे ज्यादा पैसा हो रहा है, कि उससे हमारी महंगाई बढ़ेंगी, लोग loan ही नहीं ले रहें, तो उससे हमारी, हमारे लोगों के पैसा ही नहीं होगा, वो किससे समान खरीदेंगी, तो उसमें वो भी condition गलता है, और महंगाई की गलता है, तो आर्बे यही कह रहा है, सो आस तो पिली, एकनॉमिक डवलप्मेंट्ट्यूर्प्मेंट्विद स्टैबिटी, अब दो इस्ट्रूमेंट है, Quantitative, Quality, quantitative वहं नेक्स्ट पढ़ेगे Quality, qualitative, Quantitative में हमारे सबसे पहले Bank Right, Report Right, Cash Reserve Ratio, Chateory Liquid Ratio, Open Market Operation, यह सारे जित्ते भी यह है इस सब क्या इंट्रोल करते हैं हमारा ऐसे ओंट्रोल करते हैं कि तो मेंटे इंट है इस वस पर संदे करने देंक रिग्रेट और कांच रिटाओ रेश्व डू रिशो त्रग्रेट। बेट योपरस परेंटिव ड्रेट्रीयो दोय। commercial bank against the securities of government मैंता क्या होता है commercial bank के बस पैसा खासे आता है commercial bank को loan की वीड पड़गी किससे लेगा bankers of bankers apex body are central bank ठीक है उन्होंने central bank से loan लिया ठीक है against the security वो भी कुछ securities रखते हैं on government it is a long term security इस कैसे long term security हमारा current में bank rate चल रहा है 6.75% अब question यह आता है कि यह भरता क्यों है यह कभी 6.75 हो जाता है कभी 4% हो जाता है कभी 5% यह ऐसा क्यों होता है यह ऐसा इसली होता है देपर next line कड़ो are they increase bank rate at the time of inflation to control the credit 6% कर दिया are they decrease the bank rate at the time of deflation to control the credit पैल तो पढ़ता है inflation जाता है inflation बेटा वो condition होती है economy में कि जब हमारी demand बहुत जादा है जब हम लेने के लिए त्यार इस बहुत जादा महिंगाई है और हमारी supply है वो कम है हमारी demand तो है 10 की हम 10 piece produce कर रहे है किसी भी quantity के किसी भी product के और हमारी demand है हमारी supply किती है 10 piece और हमारी demand ते 15 piece 40 piece लेने के लिए त्यार है लोग तो उसकी price automatically भड़ेगी ना बढ़ेगी बिल्कुल बढ़ेगी तो लोग क्या करते हैं economy में क्या करते हैं bank rate को बढ़ा देते हैं inflation में bank rate इसके लिए भढ़ा commercial bank के लिए bank rate बढ़ गया 6% उसको pay करना है RBI को तो वह आगे 8% इसको देगा लोगों को कमाएगा भी तो सही 6% उसको देना है वह बढ़ा देता है bank rate ठीक है कौन बढ़ा देता है RBI bank rate बढ़ा देता है RBI decrease कप कर देता है bank rate at the time of deflation deflation क्यों होता है कि हमारी supply supply लोगों के लिए पैसे ही खरीदने की purchasing power ही नहीं है तो यह क्या कर देता है bank rate को कम कर देता है अब यह तो bank rate हमारी तरफ से 6% हो जाएगा commercial bank क्योंकि 4% उनको देना है बिल्कुल देना वड़ागा ठीक है यह है it is the rate at which the central bank grants loan किसको देता है to commercial bank अगी the securities of government अब इससे लिए condition में क्या होता है increase loan loan लही जा रहे लोग loan लही जा रहे तो bank rate भढ़ जाएगा तो लोग loan लेंगे नहीं लेंगे bank rate कम हो जाएगा लोग loan लेंगे आल मैंने 10 लाग का loan लिया है मुझे उसको 6% की payment पे interest पे देना है ठीक है लेकिन कल मुझे बता चला 8% हो गया क्या मैं loan लूगी नहीं मैं बेट कहुँए कि थोड़ा interest rate कम हो जाए यह हमें inflation और deflation समझा है हम हर point में inflation और deflation यही मतलब होगा inflation मतलब हमारी जो demand है वह बहुत जाद है purchasing power है महत जाद है bank rate long term securities होता है इसका next होता है repo rate next हमारा topic है method to control credit हमने यह देख लिया कि control कैसे होता है credit का RBI का इसमें क्या रोल है इसके दो method है quantitative qualitative method to control credit के 2 method है quantitative qualitative quantitative है quantity इसमें भी हमारे 5 types के है bank rate repo rate SLR CRR open market operation तो next पढ़ते है यह सब क्या है commodity rate में हमारा force है bank rate it is the rate at which central bank grants loan to the commercial bank against the securities of government generally क्या होता है जब commercial bank को need पढ़ती है monetary पैसो की तो वो किससे loan लेती है central bank से bank is a long term security हम इसको example से समते definition और इससे कुछ भी समगने है PNB को need पढ़ी bank से loan की दे दिया कितने percent पे 12% पे ठीक है लेकिन PNB भी तो customer को देगा जब उसको 12% पे payment करना है किसको RBI को लोन का तो वो हमें कितना percent देगी 14% अपना 2% किया रहे की margin ठीक है अब देखो यह तो था 12% 14% 2% marginal लेकिन अब RBI ने दिया ही PNB को 10% पे है इंटरस्ट पे तो हमें PNB हमारा भी कम कर देगा PNB क्योंकि उदर से उसका कम हो गया यह वाल यह विए आरोज देखना RBI ने PNB को दिया 10% पे तो PNB हमें कितना देगी customers को 12% पे ऐसा क्यों हुआ जब मार्केट में ज़्यादा पैसा होता है जब मार्केट में ज़्यादा पैसा होता है इन्फिलेशन वेली कंडिशन महेंगाई जब होती है तो जेनरली यह सब क्या गर देते हैं यह इन रेट को बढ़ा देते आर्बेशन सारे रेट को बढ़ा देता है जिसे पैसों को कंट्रोल हो जाए तहां पर मार्केट में अब देख कैसे करता है जब पी एन जब आर्बेशन बारा पोसें इसको देर है पी एनवी को पी एनवी कस्टूमर्स को किता देर है 14% ठीक है तो क्या कस्टूमर्स लेने के लिए रेडी होगा नहीं होगा क्योंकि 14% उसको रिपेमेंट करना पढ़ रहे विदें ट्रस्ट ठीक है अगर अब हमारे यहां पर मंदी चल रही है आर्बेशन रेट को कम कर देता है अब आर्बेशन पर्सट रहा है 10% और पेशन पर्सट को देरा 12% तो हम लेंगे 12% ही चुकाना है पहले हमें 14% चुकाना पढ़ रहा था जब अहीं बहुत लिए ऐसे हमारा मॉनेट्री और क्रेडिट कंड्रोल कंड्रोल रहे ते किता से मार्केट से ट्रीके नेक्स्ट है हमारा रेपोडेट राबात रेपोडेट यह भी बहुत सिंपल रहए सेव है लेकिन यह सिर्ष घुर्ण तम के लिए होता है पिसमन फिरफसर बस जो मारा बैंकरेट हो लॉंगि लिए अगर इसका भी रेटबढ़ा दे रेपो रेट है रेट बढ़ा दे कौन आगए तो हमारा चिंड बमेंट करना भी बढ़ाते जो सहम एक्जांपल की मने आपको एक्जांपल यह थीजांपल से कुछ में आपको बैंंक रेट में गारेट ग्री किया है, थी कहां और लेटेस कमेर्शियल बेक्श फिससे rps central bank फ़ श्र कें को कर तो कि हं नेक्स्ट से हमारा घिजी ट लीगर रिकलrator डिंच्झ निय backl opened to be kept के लिए के लिए कि आप अपना कुछ तुमी मिनिमा पोसिंट जो डिमाने टाइम लाइबिलिटी तुबी कैप कमर्शिल बेंग विधा सेंट्रल बेंग एक बाव तो हम पैसा रखाने से ड़ते क्यों नहीं है बैंक में भी तो चोड़ी हो सकती है बैंक में भी तो आग लग स सब्सक्रज ज्टे कुछ भी हो सकते नाचेरल अन्जचे को सकते हैं तो हम अरफीवार्शल कषय तो हम ढूंग सेथा करते हैं क्या करते हैं जिर्चंट्रल थोड़ी थोडुफ दे र्बंग क liner इसमें next हमारा topic है वो functions है इसके RBA तो उसमें पढ़ेंगे Lender of Last Resort जो हमारा RBA है वो Lender of Last Resort का तो RBA जा करता है उस time में यह वाला पैसा निकाल के रहता है कि इसको commercial bank हो ठीक है एक होता है SLR Statutory Liquid Requirements जो आपने पास सबस्ता है हमने अहता है च्रीक है उसमें ₹100 रुपे होएक तैसे आप स सकता आपने पास रख़ए आसकता है उसको क्यादे बहुत मैं पर बहुत सारा मांप हो जाते हैं एक बेंक के पास 1000 रुपे की deposit नहीं आती यह just an example is just an assumption लेके चलना कभी भी मेंक के बास 1000 पी की deposit नहीं पूरे दिन की deposit में से वो CRR और SLR रखता है ठीक है कुछ वो देता है किसको commercial bank को कुछ वो देता है अपने पास रखता है अब देखो इसको कैसे control करती है महेंगाई और मंधी में जब महेंगाई होती है इस वले rate को पढ़ा देती है कौन? Central bank तुम अब तुम 10% रख रहे हो commercial bank Central bank को 10% रहे है 20% क्या दो 20% रहो किसका Central bank के पास SLR में यही होता से अपने पास की तुरह जादा मौंट रहो यह सब हमारा महेंगाई और मंधी को control करने के लिए यह सारे rates भढ़ जाते हैं यह सारे rates कम हो जाते है जानवानी मंदी होती है दोबार बढ़ते हैं CRR गया है cash reserve ratio वह से ही समझा रहे है cash का reserve का ratio statually liquid ratio it refers the minimum percentage of demand and time liability to be kept by the commercial bank इसके पास इन अपता है with Central bank सब के जित्ते में हमारे commercial bank है सब के अकाउंट कहां पे है Central bank में उनका बहुत सारा पैस Central bank के पढ़ा है और बहुत सारा पैसे उनका अपने पास भी पढ़ा है ऐसा उनकी अपनी डिपोजित का ठीक है SLR क्या है ट्रेफर्स को minimum percentage of net demand and time liability with the commercial bank are required to maintain with them safe open market operation अब यह क्या है it refers to buying and selling of government securities by the central bank from to the public and commercial bank क्या होता है open market operation इसमें जो Central bank होता है उसको पूरा राइट होता है कि वो जो government की securities tertiary bill government की properties उनको sale करते उनको buy करते किस condition में करता है सेल और बाय जब बहुत जदा महंगा ही है लोगों के पास पैसा ही पैसा है तो वह सेल करते हैं और अपने security paper type होता है tertiary bills वो ले लेता है तो वो market में पैसा फैल जाता है that is our known as open market operation दवारा देखने है it refers to the buying and selling of government securities by the central bank from the public and commercial bank in the inflation जब बहुत जादा महंगा ही है तो वो सेल करता है security को जब बहुत जादा मंदी चल रही है deflation हमारी मंदी होती है और बाइंदा security ठीक है security ठीक पेपर टाइप होता है जरुजी मिलोगे कोई भी property होगी कुछ भी हो गया वो सब होता है चीक है कि नेक्स्त हमारा है qualitative matter quantitative पढ़ चुके थे जिसमें उपने rates को कम और ज्यादा करें अब हमारा qualitative qualitative में हम सिर्फ qualitative में प्राइस को कम जादा नहीं करेंगे हम कुछ fixations कर देंगे कुछ restrictions लगा देंगे loans पे यह सब करेंगे हम amount को कम जादा नहीं करें क्योंकि वारा qualitative method है quality से बिर्ट हम इसमें क्या करेंगे loans को कम कर देंगे इस sector में लोन मत दो इस sector में लोन दो ठीक है इतना लोन दो इतना लोन मत दो देखो पहला है हमारा selective credit control RBI क्या कहता है हमें selective credit control करने चाहिए fixed है हमारा fixation of margin fixation of margin का मतलब है हमारा amount है हमें loan देने 10 लाग का तो हमें securities हमेशा जादा रखते हैं हम 13,5000,000 thes k dobreplay查 रहें 14,000,000 देखे तो 10,000,000 देंगे तो fixation of margin वेशे हमारा 4,000,000 to 4,000,000 देखने अगर यही आरडोल दस लाग machines in लोन लिए Epic loan हो तो 10,900,000 के लोन का दो पहीं आनिकर्यों करेगा नहीं करेगा तो लोन्हां को जाए गा तम करो कि लोन लेने के लिए ready नहीं होगा, market में supply of money already come होजाएगी लेकिन हम कि अगर वारांगे security सेटहां वारालागी सब ready हो जाएगे, loan लेने के लिए फिर हमारा supply of money भड़ जाएगी, publicity, आरबे क्या करता है, generally publicity करता है किस चीज की अपने, the RBA may allow the policy of publicity in order to make known to the public its view about credit expansion in contract it may issue warning to people or commercial that what does it do? It keeps views on who has credit expansion and what does it do? It tells you facts, publicity and views, okay? First, I'll read you here and I'll read it here and I'll read it here. First, I'll read about publicity generally and what does it do? R.P.I. publish your facts, figures, documents, everything published, okay? R.P.I. direct action, R.P.I. direct action, if commercial banks, under the Banking Regulation Act, the R.P.I. empowered to initiate direct action against those commercial banks which ignore its advice, which doesn't mean its advice. In such case, R.P.I. can impose restrictions on sanctioning of loan and advances, winding up of current in 1992 because of financial irregularities. So, if we don't believe that R.P.I. against the qualitative method, then R.P.I. direct action can take direct action. So, R.P.I. has been banned. The R.P.I. may refuse the discounting facilities to the banks who do not cooperate with the policy of the bank, which does not cooperate with the policy of the bank. and the R.P.I. do not pay for the loan in this sector. Moral Suzanne. This is called Moral Suzanne. Don't pay for this sector. Don't pay for this sector. Don't pay for this sector. I have three sectors. Primary, secondary and tertiary. The R.P.I. has been given direction that this sector does not pay for this sector. Where there is more production, there is more loan in the unproductive works. So, our supply of money will reduce our costs. Now, we will learn some theory. Next is our achievements of bank. We have seen credit control. There are two methods of credit control. Qualitative and quantitative. Now, let's see what achievements of R.P.I. Most probably after the failure of R.P.I. Next topic is our failure of R.P.I. Chapter is complete. Then we will start with chapter number 4. Our Nub R.P.I. Next is our achievement of R.P.I. So, not issue . jak Narayan As government bank banks areoken As government banks, when the government needs of any loan paid, who are along, income persons of R.P.I. contracts two and two sawross qualitative methods जो थे bank rate, repo rate, SLR, CRR, open market operation, उसमें आमने देखा कि control कैसे किया है RBIAR ने inflation को, amalgamation of bank, amalgamation means merging of bank, weak bank को एक strong bank में merge कर दो, जो हमने पढ़ा कर लो, role of economic development का bank में, ठीक है, protection of foreign reserve को भी protect करता है कौन, RBIAR, as an advisor to the government, advice भी देता है कि इसको government को, agriculture financing करता है, नबाद, हमारा एक institution है, जो किसको help करता है, financial institution है, नबाद, जो agriculture, SLR, small scale industries को help करता है, उसको भी RBI, finance देता है, agriculture finance, ठीक है, next chapter हमारा नबाद ही, help in bank in emergency, bank के पास loan का amount खतम हो चुका है, bank के पर deposits नहीं आरी, तो किससे help लेगा, bank को किसी चीची नीड चुए, किससे help चीचीचे का चाहिए, नबाद को लेगा, आरवेज से, कुछ चीचीचे के achievements है, note issue ये करता है, as a government banker है, control करता है, inflation को, American mission करता है, protection करता है, as an advisor of government, agriculture का finance है, help in bank emergency, credit control policy हम बहुत अच्छे से पढ़चुके हैं, इससे पहले पढ़ीं है, मैं पता है, credit control की हो तो चीचीचीची failure of hardware, failure of hardware, failure क्या आर्डबे है कि, किसी के achievement भी है, तो किसी के failure भी होईगे, fail to control inflation, ये fail हो चुका तो कर्टिस को control करने में inflation, decrease in exchange rate of rupees, बैटा क्या हुआ था, हमारा रुपया नीचे जा रहा है, आज, एक डॉलर 68 रुपीस का है, तो हमारी जो currency है, वो बहुत वीचे जानी, तो यही लिख रहा है, decrease in the exchange rate of rupees, exchange rate, एक डॉलर के लिए हमें 68.9 something रुपीस देने पड़ेगा, जो भी हमने पढ़ा था कर, पहले वाली वीडियो में, बोल सकती है, लेकिन अगर वो हमारे इंडिया में आता है, तो अगर हमें 70 रुपीस, lack of strong banking system, हमारा जो banking system है, वो बहुत भी तीच्छे है, हमारा strong banking system नहीं है, ineffective control on non-banking institution, non-banking institution like Nabat, उन पर भी ineffective control है, non-banking institution है, financial institution है, inadequate industrial financial, industrial financial, industrial को finance तो दे रहा है, लेकिन कैसे दे रहा है, लेकिन कैसे दे रहा है, एक बार दिखते है, fair to credit control, credit control, inflation decrease in the exchange rate of rupees, lack of strong banking system, ineffective control on non-banking institution, inadequate industrial finance. Next, more few points of failure of RBI, lack of developed bill market, जो हमारी bill market है, वो बहुत जादा un-developed है, जैसे हमारी tertiary bill हो गये, commercial paper हो गये, बहुत जादा अभी कैसे है, developed नहीं, lack भी developed हो रही है, ये सब जीजे, bill market हमारी developed हो रही है, जीजे है, जीजे है, in-equal interest rate, जो RBI interest rate देख रहा है, वो in-equal है, खीक है, inadequate agriculture, जीजे को प्रेडिट दे रहा है, वो unequal है, and adequate है, lack of publication of data, जो हमने अभी पढ़ा, इसमें publicity में, हमने पढ़ा था, जो RBI क्या करता है, अपने जो facts, figures, documents है, उसको publicity करवाता है, खीक है, वो क्या है, लेट publication of data, जो RBI के थ्रूँ, वो late हो रहे है, क्या data, लेकिन हमें जो facts और figure हो ताइम ताइम पर चाहिए, जिससे हमारे जो यहां के customers हैं, वो loan ले, loan दे, अपनी deposit करवाए, क्योंकि उनका trust भी बहुत matter करता है, इस पर हमारे commercial bank पर, ठीक है, और वो RBI हमारा, ठीक है, Central Bank of our country, ठीक है, the charter is finished, RBI Reserve Bank of India, हम इसकी definition पढ़ चुके है, इसकी history पढ़ चुके है, हम इसमें कुछ governance देख चुके है, उसके हमने इसकी features देखे, credit control देखा, achievements देखे, और last up एकना हमारा failure of RBI, ठीक है, अब next chapter है, हमारा number RBI,